क्वेश्चन नंबर सात है, Euchromatin एंड Heterochromatin में क्या अंतर है? Euchromatin और Heterochromatin में अंतर हमें लिखना है। What is difference between euchromatin and heterochromatin? Important question है। यहाँ पर बात करते हैं Euchromatin की, तो एक प्रारूपिक केंद्रक में कुछ जगहों पर क्रोमेटिन ढीले ढाले बंधे होते हैं जिसे हम Euchromatin कहेंगे। एक प्रारूपिक केंद्रक में कुछ जगहों पर क्रोमेटिन जो है वो ढीले ढाले बंधे होंगे, वही वही जो कहलाता है Euchromatin. जबकि क्रोमेटिन में जो काफ़ी अच्छे ढंग से बंधे होते हैं वे गाढ़े रंग के दिखाई पड़ते हैं, उसे हम क्रोमेटिन हेट्रो यानी Heterochromatin कहेंगे। ओके, अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ में है कारग्राफ्स के नियम को बताएं। ठीक है, मेंशन चार गैप्स रूल, चार गैप्स रूल। ओके, आप इसको जो भी पढ़ें, कारग्राफ कारग्राफ कार गैप्स पढ़ें या चार गैप्स पढ़ें, अपना अपना पढ़ने के अनुसार है। इसमें हम बात करते हैं तो इरविन चार गैप उन्नीस सौ पचास में डीएनए के क्षार एवं अन्य कंटेंट्स के आधार पर सर्वेक्षण किया, जिसे चार गैप्स का रूल कहा जाता है। इसमें इसके मुताबिक क्या क्या होते हैं वो हम बात करते हैं। तो ए नंबर में प्यूरिन एवं पायरिमिडिन क्षार जोड़ों की मात्रा बराबर होती है। प्यूरिन और पायरिमिडिन क्षार का जो जोड़ा होगा वो मात्रा बराबर में रहेगा, अर्थात एडेनिन और गुआनिन दोनों जोड़ने के बाद थायमिन और cytosine A plus G equal to T plus C, इसको हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, ए प्लस जी और नीचे चल गया टी बटा प्लस सी, तो इसको हम इक्वल टू वन कर सकते हैं। तो ये जो फार्मूला होते हैं वो याद रखिए। बी नंबर में बात करते हैं, एडेनिन का मोलर अमाउंट हमेशा थायमिन के मोलर अमाउंट के बराबर होगा। इसी प्रकार गुआनिन एवं साइटोसिन भी मोलर अमाउंट जो होते हैं वो बराबर होते हैं, गुआनिन के और साइटोसिन के और एडेनिन और थायमिन के। ठीक है, तो आप बी नंबर भी याद रखिए। यहाँ पर सी नंबर में बात करते हैं तो ए प्लस टी बटा जी प्लस सी का अनुपात किसी स्पेसीज के लिए अस्थिर होता है। यहाँ पर हम ए से एडेनिन को बा, बात कर रहे हैं, टी से थायमिन की बात कर रहे हैं, जी से गुआनिन की और सी से साइटोसिन के। तो आप ये पूरा याद रखिएगा, ए प्लस टी बटा जी प्लस सी का अनुपात जो है किसी स्पेसीज के लिए अस्थिर होता है। ओके, अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कितना नंबर है, नौ नंबर।